Welcome to the Prayagraj institute. आज हम लोग बात करेंगे महत्वपूर्ण वीडियो की श्रृंखला में प्रबंधन से संबंधित अति महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में। हमारे सामने जो यह पहला प्रश्न है, पहला प्रश्न यह है कि कानून के शासन की व्यवस्था का सिद्धांत किसके द्वारा प्रतिपादित की गई थी? ध्यान से समझिए, कानून के शासन, रूल ऑफ लॉ की बात की जा रही है, ठीक है। तो पहला ऑप्शन है एवी डाइसी, बी है लोवेल, सी है डब्ल्यू एफ बिलोबी और डी ऑप्शन है एच फाइनर। इस प्रश्न का सही उत्तर है एवी डाइसी। ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। रूल ऑफ लॉ का कॉन्सेप्ट जो है एवी डाइसी के द्वारा दिया गया था। दूसरा प्रश्न ये है कि किसने कहा है कि सत्ता भ्रष्ट करती है और पूर्ण सत्ता पूर्ण रूप से भ्रष्ट करती है? ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ध्यान से देखिए इसको। सत्ता भ्रष्ट करती है और पूर्ण सत्ता पूर्ण रूप से भ्रष्ट करती है। पहला ऑप्शन है एल डी व्हाइट, बी है लॉर्ड वेवरीज, सी है लॉर्ड एक्टन और डी है योसियाह स्टाम्प। इसका सही उत्तर है सी लॉर्ड एक्टन। नेक्स्ट, मजदूरी, वेतन, बोनस, अवकाश वेतन, बीमा किसके उदाहरण है? ठीक है, वित्तीय प्रेरणा, बी है गैर वित्तीय प्रेरणा, सी है बाहरी प्रेरणा और डी है आंतरिक प्रेरणा। इस प्रश्न का सही उत्तर है ए वित्तीय प्रेरणा का उदाहरण है मजदूरी, वेतन, बोनस, अवकाश वेतन और बीमा। ओके, भागीदारी, मान्यता और शक्ति, ध्यान से पढ़िए, भागीदारी, मान्यता और शक्ति किसके कुछ उदाहरण हैं? तो पहला है वित्तीय प्रेरणा, बी है गैर वित्तीय प्रेरणा, सी है बाहरी प्रेरणा और डी है आंतरिक प्रेरणा। इसका सही ऑप्शन है बी गैर वित्तीय प्रेरणा। नेक्स्ट, विशिष्ट उद्देश्यों के लिए शीर्ष प्रबंधन द्वारा गठित समिति द्वारा लिया गया निर्णय कैसा निर्णय होता है? पहला समूह निर्णय, बी संगठनात्मक निर्णय, सी व्यक्तिगत निर्णय और डी है ऑपरेटिव निर्णय। इस प्रश्न का सही उत्तर है ए समूह निर्णय। संकट निर्णय को किस रूप से, किस रूप में भी जाना जाता है? पहला है समूह निर्णय, बी है प्रमुख निर्णय, सी है मामूली निर्णय और डी है स्पॉट निर्णय। इसका सही उत्तर है स्पॉट निर्णय। तो संकट निर्णय को स्पॉट निर्णय के रूप में भी जाना जाता है। नेक्स्ट, प्रशासन के शास्त्रीय सिद्धांत, शास्त्रीय सिद्धांत का मतलब है क्लासिकल थ्योरी, ठीक है। तो प्रशासन के शास्त्रीय सिद्धांत मतलब क्लासिकल थ्योरी ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन को किस नाम से भी जाना जाता है, मतलब इसका कोई दूसरा नाम क्या है, ठीक है।
ऐतिहासिक सिद्धांत, बी है यंत्रवत सिद्धांत, सी है स्थान सिद्धांत और डी है मानव संबंध सिद्धांत। इसका सही उत्तर है बी यंत्रवत सिद्धांत, मतलब मैकेनिकल प्रिंसिपल या mechanical theory. Okay, Henri Fayol, Henri Fayol द्वारा संगठन के कितने सिद्धांत प्रतिपादित किए गए थे? ए ऑप्शन है 10, बी ऑप्शन है 14, सी है 5 और डी है 9। इसका सही उत्तर है 14। तो ये प्रश्न ये जरूर याद रखिएगा कि हेनरी फेयोल ने जो है फोर्टीन, 14 जो है सिद्धांत प्रतिपादित किए थे, किसके लिए? संगठन के। ठीक है, नेक्स्ट, साइमन किसके विचारों से सकारात्मक रूप से प्रभावित था? पहला है टेरी, बी है बर्नार्ड, सी है एल डी व्हाइट और डी है हेनरी फेयोल। इसका सही उत्तर है बी बर्नार्ड। नकारात्मक अभिप्रेरणा आधारित है। पहला है भय, बी है इनाम, सी है पैसा और डी है स्थिति। नकारात्मक अभिप्रेरणा भय पर आधारित है। ठीक है, next, administration the Minnowbrook perspective पुस्तक किसने लिखी है? ध्यान से देखो, ये पुस्तक बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए, administration the Minnowbrook perspective पुस्तक किसने लिखी है? तो पहला है फ्रैंक मारिनी, बी है ड्वाइट वाल्डो, सी है सी जे चार्ल्सवर्थ और डी है जे एम पफीफनर। ठीक, फिर से देखिए इस ऑप्शन में Frank Marini, B Dwight Waldo, C C J Charlesworth और जे एम पफीफनर। तो इसका सही उत्तर है फ्रैंक मारिनी। फ्रैंक मारिनी की पुस्तक है एडमिनिस्ट्रेशन the Minnowbrook perspective. प्रशासन के सिद्धांतों को मिथ, प्रशासन के सिद्धांतों को मिथ और नीति वचन कहकर किसने खारिज कर दिया था? ठीक है, पहला ऑप्शन है W F Willoughby, B option है हर्बर्ट साइमन, सी है चेस्टर बर्नार्ड और डी है एल डी व्हाइट। इसका सही उत्तर है हर्बर्ट साइमन। नेक्स्ट, विभाग, यहाँ पे खाली स्थान है, इस तरह से भी प्रश्न जो है वो पूछती है व्यापम पीवी। ठीक है, तो विभाग का एक भाग है संगठन प्रक्रिया, नियंत्रण प्रक्रिया, योजना प्रक्रिया, स्टाफिंग प्रक्रिया। इसका सही उत्तर है संगठन प्रक्रिया। ओके, समानुदेशन करना, आदेश और निर्देश जारी करना, अधीनस्थों को मार्गदर्शन और प्रेरणा प्रदान करना संगठनात्मक उद्देश्य की प्राप्ति के लिए क्या कहा जाता है? फिर से देखो, समानुदेशन करना, आदेश और निर्देश जारी करना, अधीनस्थों को अधीनस्थों को मार्गदर्शन और प्रेरणा प्रदान करना संगठनात्मक उद्देश्य की प्राप्ति के लिए क्या कहा जाता है? तो पहला ऑप्शन है योजना, आयोजन, निर्देशन, नियंत्रित। इसका सही उत्तर है निर्देशन, डायरेक्शन। ये सारी चीजें जो हैं वो डायरेक्शन के अंतर्गत आती हैं। क्या क्या चीजें? समनुदेशन करना, आदेश देना, निर्देश जारी करना और अधीनस्थों को मार्गदर्शन और प्रेरणा प्रदान करना। ठीक है, नेक्स्ट, यहाँ पे भी खाली स्थान है, आपको जो है भरना है कि अप्रोप्रिएट वर्ड क्या आएगा। का अर्थ है कि विभाग के भीतर गतिविधियों को करने के लिए प्रत्येक अनुभाग को अपने कार्यकर्ता हैं। ये किस में देखने को मिलेगा? केंद्रीकरण में, कि विभाग में, कि विकेंद्रीकरण में, कि प्रतिनिधिमंडल में? इसका सही उत्तर है सी, विकेंद्रीकरण। देखिए विकेंद्रीकरण की स्थिति में क्या होता है कि विभाग जो भी डिपार्टमेंट है उसके अंदर जो भी गतिविधियां हैं उनके करने के लिए हर एक जो अनुभाग होता है उसके अपने जो है कार्यकर्ता होते हैं, अपने जो है एग्जीक्यूटिव होते हैं, तो इसको बोलते हैं विकेंद्रीकरण। यदि किसी विभाग के भीतर प्रशासनिक अधिकार एक ही व्यक्ति, ध्यान दो यहाँ पे कीवर्ड क्या है, एक ही व्यक्ति में निहित है, तो वह सिस्टम किस रूप में जाना जाता है? बोर्ड, ब्यूरो, आयोग, परिषद। इसका सही उत्तर है B, bureau. Next, job loading का क्या अर्थ है? एक कर्मचारी का एक नौकरी से दूसरी नौकरी में स्थानांतरण। बी ऑप्शन है जानबूझकर जिम्मेदारी, दायरे और चुनौतियों का उन्नयन, मतलब बढ़ा बढ़ा देना इनको, काम को और दिलचस्प बनाना। और डी ऑप्शन है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो जॉब लोडिंग का अर्थ है बी, जानबूझकर जिम्मेदारी, दायरे और चुनौतियों का इंक्रीमेंट कर देना, उनको बढ़ा देना, ये कहलाएगा जॉब लोडिंग। ओके, लोक प्रशासन में ध्यान देना, लोक प्रशासन में प्रिज्मेटिक सोसाइटी, ये बहुत इंपॉर्टेंट कीवर्ड है। प्रिज्मेटिक सोसाइटी का प्रिंसिपल किस पे आधारित है? ठीक, तो किस पे बेस्ड है? तो पहला ऑप्शन है विकसित और विकासशील देशों में सार्वजनिक सेवाओं का अध्ययन। बी ऑप्शन है विकसित देशों में लोक प्रशासन की संस्थागत तुलना करना। सी ऑप्शन है विकासशील देशों में लोक प्रशासन का संरचनात्मक कार्यात्मक विश्लेषण करना। और डी ऑप्शन विभिन्न समाजों में लोक प्रशासन का ऐतिहासिक अध्ययन। देखो तो प्रिज्मेटिक सोसाइटी की जब बात की जाएगी तो यहाँ पे हम जो है विकासशील देशों में लोक प्रशासन का स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल एनालिसिस की बात करेंगे। किसकी? स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल, संरचनात्मक और कार्यात्मक विश्लेषण की बात करेंगे। तो इस तरह से इसका उत्तर होगा सी। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन विषम चिंतक है? तो विषम चिंतक का मतलब क्या है कि जो चार यहाँ पे ऑप्शन दिए हैं, तीन जो है वो एक तरीके की सोच रखते होंगे, एक तरीके की उनकी आइडियोलॉजी होगी, और एक जो होगा इनसे हटके होगा। तो यहाँ पे विषम चिंतक का मतलब ये है। ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन है, आ, पहला ऑप्शन है टेलर, बी है मास्लो, सी है हर्जबर्ग और डी है लिकर्ट। इसका सही उत्तर है टेलर। ओके, निम्नलिखित में से कौन हर्जबर्ग, ध्यान दीजिए, हर्जबर्ग के प्रेरणा के द्विकारक सिद्धांत में, ठीक है, द्विकारक सिद्धांत में स्वच्छता कारकों में शामिल नहीं है। पहला ऑप्शन है वेतन, काम करने की स्थिति, कंपनी की नीति और डी ऑप्शन है उत्तरदायित्व। इसका सही उत्तर है डी, रिस्पॉन्सिबिलिटी, उत्तरदायित्व।
नेक्स्ट, हेनरी फेयोल का प्रशासन का सामान्य सिद्धांत क्या है? What is the general general principle of administration according to Henri Fayol? तो इनके अनुसार पहला ऑप्शन है नीति प्रबंधन स्तर, बी है शीर्ष प्रबंधन स्तर, सी है मध्य प्रबंधन स्तर और डी है कार्यशाला प्रबंधन स्तर। इसका सही उत्तर है बी, शीर्ष प्रबंधन स्तर, टॉप लेवल मैनेजमेंट की यहाँ पे बात करते हैं। एफ डब्ल्यू टेलर वैज्ञानिक प्रबंधन आंदोलन के संस्थापक पिता ने उस सिद्धांत को प्रतिपादित किया जिसकी कल्पना एक वैज्ञानिक पद्धति के रूप में, एक वैज्ञानिक पद्धति के रूप में की गई थी। पहला है सावधानी पूर्वक अवलोकन, मापन मतलब मेजरमेंट, सी है सामान्यीकरण और डी है ये सभी। देखिए एफ डब्ल्यू टेलर के अनुसार ये तीनों चीजें हैं उनके वैज्ञानिक प्रबंधन की पद्धति में। तो सावधानी पूर्वक अवलोकन भी है, मापन भी है, सामान्यीकरण मतलब कि जनरलाइजेशन भी है। तो इसका उत्तर रहेगा डी। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन भारत में स्टाफ एजेंसी नहीं है? पहला ऑप्शन है कैबिनेट सचिवालय, बी है कैबिनेट समितियां, सी है योजना आयोग जो कि आज की डेट का है नीति आयोग, ठीक है, और डी है आर्थिक मामलों का विभाग। तो यहाँ पे ऑप्शन है डी, स्टाफ एजेंसी नहीं है, कौन? आर्थिक मामलों का विभाग। पदानुक्रम में मतलब हायरार्किकल में स्केलर, ध्यान दीजिए स्केलर शब्द का क्या मतलब होता है? एक कदम, बी है सीढ़ी, सी है स्थिति और डी है प्रक्रिया। इसका सही उत्तर है बी, सीढ़ी। नेक्स्ट, लूथर गुलिक द्वारा प्रतिपादित विभागीकरण के फोर पी सिद्धांत <clears throat> क्या है? ए है purpose, process, plan, place, B है place, person, programme, process, C है पर्पस, प्रोसेस, प्लेस, प्रोग्राम और डी है पर्पस, प्रोसेस, पर्सन, प्लेस। इसका सही उत्तर है D, purpose, process, person and place. <clears throat> जो किसी के पर्यवेक्षक को किसी सहयोगी के लिए हानिकारक कुछ भी बताता है उसे कहा जाता है। ए ऑप्शन है एक स्क्वीलर, बी है रेड बस्टर, एक छेनी, इनमें से कोई नहीं। ये कहलाता है एक स्क्वीलर। नेक्स्ट, भारत में संसद की लोक लेखा समिति, लोक लेखा समिति का मतलब पीएसी, पब्लिक अकाउंट कमेटी में शामिल हैं कितने सदस्य? पहला ऑप्शन है पंद्रह सदस्य, बी ऑप्शन है बाईस सदस्य, सी है पच्चीस सदस्य और डी है तीस सदस्य। इस प्रश्न का सही उत्तर है बाईस सदस्य। देखिए जो बाईस सदस्य आते हैं वो लोकसभा और राज्यसभा, लोकसभा और राज्यसभा दोनों से आते हैं। लोकसभा से पंद्रह सदस्य होते हैं और राज्यसभा से सात होते हैं। अब इनको जोड़ दोगे तो टोटल कितने हो गए? बाईस। तो इस प्रकार प्रश्न का उत्तर है बाईस। <clears throat> यदि कोई लोक सेवक नागरिकों पर ऐसे कर्तव्य और बाध्यताएं थोपता है, ध्यान से समझना है इस प्रश्न को, यदि कोई लोक सेवक नागरिकों पर ऐसे कर्तव्य और बाध्यताएं थोपता है जो कानून द्वारा अपेक्षित नहीं है, तो यह हो सकता है, क्या हो सकता है? ए ऑप्शन है कानून की त्रुटि, बी है शक्ति का दुरुपयोग, सी है अधिकार की त्रुटि और तथ्य खोजने में त्रुटि। इसका सही उत्तर है शक्ति का दुरुपयोग। ठीक है, तो शक्ति का दुरुपयोग क्या है? जब कोई लोक सेवक नागरिकों पर ऐसे जो है कर्तव्य या बाध्यताएं थोपे जो कानून द्वारा अपेक्षित नहीं है, मतलब इलीगल है, तो ये क्या है? शक्ति का दुरुपयोग है। नेक्स्ट, सूचना का अधिकार लागू करने वाला विश्व का पहला देश कौन सा है? पहला option Norway, B option USA, C है स्वीडन और डी है फिनलैंड। इस प्रश्न का सही उत्तर है स्वीडन। स्वीडन वह विश्व का पहला देश है जिसने सूचना का अधिकार सबसे पहले लागू किया था। अच्छा, यहीं पे आपसे मैं यह प्रश्न पूछना पूछने जा रहा कि right to information act, RTI act Bharat में वो कब लागू हुआ? इसको कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिए और यह भी बताना है कि आरटीआई एक्ट कब का है। ओके, राज्य प्रतिरक्षा के सिद्धांत का क्या मतलब होता है? तो राज्य प्रतिरक्षा के सिद्धांत से मतलब है स्टेट इम्यूनिटी प्रिंसिपल। ठीक है, तो राज्य मुकदमा दायर करने के लिए प्रतिरक्षा है, बी राज्य पर मुकदमा चलाया जा सकता है लेकिन <clears throat> राष्ट्रीय अदालतों में नहीं, सी है राज्य की सहमति के बिना उसके अपने न्यायालय में मुकदमा नहीं चलाया जा सकता है और डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है राज्य मुकदमा दायर करने के लिए प्रतिरक्षा है। प्रतिरक्षा मतलब इम्यून है, राइट। नेक्स्ट, प्रशासन पर नागरिकों के नियंत्रण का सर्वाधिक प्रभावी साधन क्या है? <clears throat> यहाँ पे प्रशासन पर नियंत्रण की बात की जा रही है। ठीक है, प्रशासन पर नागरिकों के नियंत्रण का सर्वाधिक प्रभावी साधन क्या है? पहला ऑप्शन है चुनाव, बी ऑप्शन दबाव समूह, सी है सलाहकार समितियां और डी है जनता की राय। देखिए, इस प्रश्न का सही उत्तर है चुनाव। आप लोग देखते भी होंगे कि चुनाव के समय में कोई मंत्री हो, कैबिनेट मिनिस्टर हो, मुख्यमंत्री हो, चाहे प्राइम मिनिस्टर हो, सभी लोग जो है वो नागरिकों की बात को वो सुनते हैं और समझते हैं। ठीक है, तो प्रशासन पर नागरिकों के नियंत्रण का जो सबसे ज्यादा इफेक्टिव तरीका है वो है इलेक्शन, चुनाव। ओके, भ्रष्टाचार निवारण पर संथानम समिति नियुक्त की गई थी। ठीक है, आपको वो या वह वर्ष बताना है। तो पहला ऑप्शन 1961, बी ऑप्शन 1964, सी है उन्नीस और डी ऑप्शन उन्नीस सौ बासठ। इस प्रश्न का सही उत्तर है 1962। अब मैं यहाँ पे आपसे प्रश्न यह पूछना चाह रहा कि आप ये बताइए कि जब संथानम समिति नियुक्त की गई उस समय भारत के प्रधानमंत्री कौन थे? इसका जवाब कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। ठीक, ये जो प्रबंधन से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न थे, इन प्रश्नों का जो है पुनरावृत्ति या ये कहें रिवीजन करते रहिए। ठीक, यह वीडियो आपको कैसा लगा, जैसा भी लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद।